नमस्कार दोस्तो सुवागत है आप सभी का AY5 Learn classes में तो दोस्तो आज किस क्लास में रिजिनिंग के टॉप 5 questions दोस्तो आपकी कराने वाला हूं जिसमें दोस्तो आपका topic है रक्त सम्मढ जिसे हम दोस्तो blood relation के रूप में भी जानते हैं या दखने दोस्तो काफ़ important topic है Question आपसे examamon पूछा जाता है चले question को बढ़ता है वीडियो को कर दे चले पहला पर इसे तरह कि और करते होई सुनेता ने कहा कि उसकी मा का इकलोता पुत्र मेरा पिता है तो बताये सुनिता रावन से किस प्रकार समद्द है इस प्रकार से question आपसे पूछे जाएगा दोस्तू रख सम्मद में सबसे पहले देखे इस question को करना क्या है question को पढ़ते जाना है उसी अनुसार इनको जमाना है सबसे पहले रमन की और इसारा करते हुए सुनीता ने कहा सबसे पहले दोस्तों हम रमन को लेते हैं रमन आपका यह हो गया यहाँ पर दोस्तों सुनीता सुनीता को भी साथ इसमें लेते चलेंगे रमन की और इसारा करते हुए सुनीता ने कहा कि उसकी मा का उसकी इनकिसकी रमन की मा रमन की मा हो गई रमन की मा का एकलोता पुत्र रमन की मा का एकलोता पुत्र यहां पर दोस्तो याद खना है यह एकलोता पुत्र हो गया है साथ ही कुश्चन के अनुसार ही मा का एकलोता पुत्र मेरा पिता है किसका पिता है सुनीता का यह पिता है दोस्तो याद खना है सुनीता का क्या है पिता है तो दोस्तो या दखना देखिए रमन की मा का एकलोता पुत्र रमन की मा का एकलोता पुत्र को होगा तो दोस्तो या दखना है यहाँ पर आपका क्या जाएगा यहाँ पर आएगा दोस्तो या दखना है यहाँ पर कौन आएगा दोस्तो स्वेम रमन आएगा इस जगर पर याद दखना है तो दोस्तों आगे कोशन पूचा गया है तो बताइए सुनीता रवन से किस प्रकार समधित है तो सुनीता रवन से किस प्रकार समधित होगी दोस्तों याद दखना है आपका क्या अंस हो जाएगा पुत्री क्या लगएगे सुनीता का यह पिता है दूस्तो रमन तो रमन की यह सुनीता क्या लगएगे दूस्तो पुत्री लगएगी याद दखना है option number 4 आपका से हो जागा इस person कान सा याद दखना है चलिए आपको समझ में आगए होगा दूस्तो question को आगए बढ़ते है next level का question है दूसर number person है दूस्तो प्रिशन है संबू संबू मीरा का भाई है याद इस सीला जो मीरा की बेहन है रमेश की बतिजी हो तो संबू का रमेश से क्या संबंदा इस प्रकार से question होगा दूस्तो तो इस question को करने के लिए दूस्तो क्या करना होगा आपको तो देखे याद रखना दोस्तो संबू मीरा का भाई है सबसे पहले रखा दोस्तो संबू मीरा का भाई है चलिए यहाँ पर हम संबू को लेते हैं दोस्तो यह दोस्तो आपको हो गया संबू संबू जो कि question क्या है यदि सीला जो मीरा की बेहन है सीला है जो दोस्तो क्या है मीरा की बेहन है तो दोस्तो या दखना है यहाँ पर सीला ले लेते हैं सीला यह हो गई यह दोस्तो किसकी मीरा की बेहन है दोस्तो या दखना है मीरा की क्या है बेहन याद दखनें दोस्तों यह क्या जगा बेहने मीरा की साथ ही दोस्तों रमेश की बतीजी हो यदि यह दोस्तों रमेश की बतीजी है तो देखें दोस्तों यहाँ पर हम रमेश को लेते हैं यह दोस्तों रमेश की क्या है रमेश की बतीजी है question के अनुसवारी चलना है दुश्त को رमेश की बत्ती जीए तो सम्बु का रमेश से क्या समन्द है तो देखे द्जिश्त नहीं देखे द्जिश्त याद dependence यह द्जिया ध्कना है यह द्जिश्त को सीला रमेश की बत्ती जी है तो वसात ही दोस्तो यह दोनों भाई भाई लगा है तो इसका यह क्या लगेंगे prepare वेने दूस्तो यह वनने ड़िए च collaborative conducting .ढ investigative sange backup .डिक रखेंगे में चेंसार यह दिन धना थेओं दोस्तो आपका सही निकार अंपर व्जान क्या याको वाउघते है्स and समझ में आगए होगा चलिए आगे बढ़ें अगले question के question number 13 है दुस्तो question a b c 3 a b or c का बाई है d c की मा है यदि e a का पिता है तो निम्लेखित में से कौन सा कथन निश्चत रूप से सत नहीं माना जा सकता है उससे आपको बताना है दोस्तो अब next step का question दोस्तो इस प्रिकार से आपसे पूछा जाएगा option आपके सामने दे रखें इन में से आपको बताना है चले इस question को solve करते हैं सबसे पहले दोस्तो इस question को आप जमा लेना है सबसे पहले आपको जमाना है दोस दोस्तो c इन दोनों का क्या है दोस्तो यह बाई है या दखना है यह करें दोस्तो गाह से फोट дов गया यह भी दूस्तो उनका क्या होगा है दोस्तो क्या है बियोर्सी के बाई है डी है दोस्तो यहां पर हम D को यहां पर ले लेते हैं D है जो आपकी इसकी C की क्या है मा D C की मा है और साथ ही दोस्तो आगे दे रखा है यदि E A का पिता है यदि यदि हम बात करें E दोस्तो यह E हो गया यह दोस्तो क्या है A का पिता है दोस्तो E A का पिता है तो निमले खित्म से कौन सा कतन निश्य तूरूप से सत नहीं माना जा सकता है दोस्तो हमने इने सभी को जमा लिया यानि कि A का पिता है दोस्तो तो B का भी पिता होगा C का भी पिता होगा यादखना है अब चले एक option सबसे पहले रखा है E B का पिता है दोस्तो, सबसे पहला option दे रखा है E B का पिता है दोस्तो E है, यह E हो गया दोस्तो B का पिता है दोस्तो बिल्कुल होगा A का भाई है तो, यह भी दोस्तो इसका क्या हो जाएगा, पिता हो जाएगा दोस्तो या दखना अब आगे देखें यह option तो सही है E D का पती है E है जो दोस्तो D का पती है बिल्कुल इनका दोस्तो मा है तो यह आपकी E D की क्या हो जाएगी पत नी होगी दोस्तो याद रखना है यह E यह जो D का पती है बिल्कुल आपका सही है अब नेक्स इसमें देखा दोस्तो A D का पत्र है A D का पत्र बिल्कुल होगा क्योंकि C की मा है दोस्तो यह तो C दुनों भाई है तो A यह दोस्तो आपकी D की क्या हो जाएगी बिल्कुल इसमें बोल रहा है दोस्तो AD का पुत्र बिल्कुल आपका सही체 D का पुत्र है अब next आपके दिने involve का दूस्टो यादखना है अंतिम इसमें से B E का पुत्र है B है जो दूस्टो E का पुत्र है पुत्र कहां से होगा क्यांकि यह तो इसका बेट E का E का पिता है दूस्टो तो यह आपका पुत्र पिता का रिजरेशन है तो यह दूस्तो ई बी ए का पुत्र नहीं होगा तो option नमर 4 आपका सही answer होजागा पिशन का यादखना है फूर्थ नमर option आपका क्या होजागा correct answer होगा इस प्रकार से यादखना है चलिए आगे बड़े अगले question क्यों next question है person number 4 दूस्तो राम की और संकित करते हुए संजय ने कहा कि हुए मेरी चाचा के पिता का पुत्र है तो संजय सी राम किस प्रकार समझत है यह question है दूस्तो आपका next type का question आपको बनता है तो इसका answer देना है तो देखिए इस question को करना किस प्रकार से question के साफ से आप इसे solve करते जाएंगे सबसे पहले दोस्तो यादखना है इसमें दे रखा है दोस्तो देखिए राम की और संकित करते हुए संजय ने कहा तो दोस्तो इन दोनों को आप रख लेते हैं राम आपका यहाँ पर हो जाएगा दोस्तो राम यह हो गया आपका यादखने राम की और संकित करते हुए संजय ने कहा संजय आपका यहाँ पर हो गया दोस्तो तो संजय ने राम की और संकित किया है कहा कि मेरे चाचा के पिता इनकी कुछ के संजय के चाचा संजय के चाचा संजय के चाचा के पिता तो दोस्तो आगे बढ़ते हैं पिता की और यह हो गए दोस्तो पिता संजय के चाचा के पिता का पुत्र पिता का पुत्र दोस्तो कौन होगा पिता का पुत्र कौन होगा दूस्तो या दखना है पिता का पुत्र कौन हो जाएगा तो राम ही होगा दूस्तो पिता का पुत्र दूस्तो यह आपका होगा पिता का पुत्र तो दूस्तो या दखना है पिता का पुत्र है तो संजय राम से किस प्रिकार समधित है अब आगे दूस्तो आपको बताना है देखी यह आपका दोस्तो यहां पर पता है यह संजय का क्या लगेगा याद आखना दोस्तो यह भी संजय की क्या लगेगे दोस्तो संजय की क्या होंगे पता होंगे संजय की क्या है यह भी दोस्तो यहां पर पता होंगे दोस्तो या धखना है रमेश और पूछा गया है, संजय से राम किस प्रिकार समझ देता है, संजय और राम दोस्तों ये किस प्रिकार समझ देता है, तो दोस्तों जाद दखना है, भाई का संबंध होगा इन दोनों का, क्योंकि दोनों के पिता सेम है, क्योंकि संजय के चाचा के पिता, पिता यहाँ पर होगा तो पिता के पुत्र कौन होगा रमेश है रमेश और संजे दोनों क्या होगे बाई आपका option नमर फूर आपका से होजएगा इस प्रिकार से दोस्तों जा दखना है fourth नमर option क्या होजएगा बिल्कुल सही answer होगा चलिए समझ में आगए होगा next question के बढ़ते हैं अगला question है question number 5 है question है दोस्तों एक लड़की की तस्वीर की और संकेत करते होगे पिरमोद ने कहा कहा कि वह मेरी बेन की मा के पती की पुत्र बदू है यदि पिरमोद का कोई बाई नहीं हो तो बताइए वैलड की पिरमोद से किस प्रिकार समझ देता है question आपके option आपके दे रखेंगे इस प्रिकार का next label का question आपके पूछा जाएगा तो देखिए इस प्रिकार के question को करना है तो देखिए सबसे पहले आप question के अनुसर आप सीदे सीदे चलते चलें question जिस प्रिकार से बोल रहा है उसी अनुसर आपको चलना होगा देखिए सबसे पहले करना क्या है question क्या करा है एक लड़की की तस्वीर की और संकित करते हुए पिरमोद ने कहा चलिए हम यहाँ पर लड़की को लेते हैं दोस्तो यान कि जी से हम डिनोट करते हैं लड़की को या दखना है एक लड़की की और संकित करते हुए पिरमोद ने कहा पिरमोद आपका यह होगा दोस्तो इसकी और यह संकित करते हुए पिरमोद ने कहा कि मेरी बेहन की मा के मेरी बेहन सबसे पहले दोस्तो किसकी प्रमोद की बेहन बेहन हो गई प्रमोद की मेरी बेहन की मा के बेहन का इसकी मा दोस्तो मा होगा मा के पती की पती सबसे पहले दोस्तो आपको यह होगा इसका मा का पती होगा पती की पुत्र वदू है पती की पुत्र वदू है कौन दोस्तो याद रखना है वे लड़की है दोस्तो पुत्र वदू होगी कौन होगी दोस्तो लड़की पुत्र वदू होगी दोस्तो ये लड़की दोस्तो याद रखना है इस प्रिकार से यह relation आपका बैठेगा अब दोस्तो याद देंगा यदि प्रमुत का कोई भाई नहीं है आपके आगे condition दे रखी प्रमुत का कोई भाई नहीं हो तो बताए लड़की प्रमुत से किस प्रिकार समध्द है तो देखे दोस्तो अब आपको पता चलना चाहिए द पत रखी प्रमुत की समध्द हो कि इस प्रिकार समध्द होगी दोस्तों याद दखना है या दावित प्रमुत की क्या लेगी जिसकी प्रमुत करने के लिए बोल रहा है गए करें को आपको सब्सक्राइब गांव कर दें। ज़स्क्राइब कर दें।